हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो मिशन कॉंप्टिशन मैं रहुल को पताब सभी का सवाद करता हूं आपके अपनी यूटुब चैनल मिशन कॉंप्टिशन में दोस्तों आज हम एक बार फिर से आपके बीच डेले डोस का एकॉर्ण नहीं मीनिम माक टेस्ट लेकि हाजिर हैं जो की हिस्ट्री के उपर होगा उमिद करता हूं आपने हमारे प्रिवियस वीडियो देखे हैं नहीं देखे हैं तो आप जाके वह सब भी माक टेस्ट लगाई है वह सारे आपके एक्जाम के प्रस्पेक्टिव से बहुत इंपॉर्टन है तो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फर्स्ट कॉष्टेन है सिंदु सब भेता के टेरा कोटा यानि मिट्टी से बनी अकृतिया में निमलिखित में से कौन सा पालतु जानवर नहीं था विच फोलोईंग वाज नॉट अट अटमेस्टिकेटर अनिमल इनिमल इन की गाए और सूर यानि की पिग और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्सिन नमबर सी यानि की गाए ठीक है तो सिंदु गाटी सभेता जो है यानि यहां मिट्टी से बनी अकृतिया मिलती थी उनमें पालतु जानवरों में किसके जो अकृतिया नहीं मिली है वो है गाए के आम सॉरी अब चलिए इससे कुछ रिटरेट फैक्स भी डिसकस कर लेते हैं ठीक है तो मिट्टी से बनी मूर्त मिली है अब किन किन जानवरों का मिला है यह भी जड़ा जान ले तो बैल भैंस भेंड बकडी बाग सुर गेंडा भालू मोर बंदर तोता बतक और कबूतर ऐसे जानवर और पक्चियों के अफसेस यहां मिले है अब यहां जानने वाली और जो गौर करने वाली बात क्या है यह भी आप लोग जड़ा जान ले कि जो मानव की मूर्तिया मिली है वो ठोस है ओके मानव की मूर्तिया जो है मिली है वो है ठोस लेकिन जो पसू और जो पक्चियों के जो मूर्तिय मिली है वो अंदर से खोंक ली है चलिए ठीक है बढ़ते हैं नेक्स हमारे कोस्चन के और हमारा नेक्स्ट कोश्चन है और हमारा करेक्ट आंसर है कि यानि की अग्यात यानि की अन्नोन हाँ तो फ्रेंट्स जैसा कि अब सभी जानते हैं कि यहाँ जो है जितने भी कि इस civilization में जो language जो script मिले हैं वो सारे भाव चितरात्मक है कोई written हमें यहाँ पर script या language written कुछ ऐसा मिला नहीं है और कुछ अगर लिखा हुआ मिला भी है तो उसे पढ़ाने जा सकता है और ज़्यादा तर जो अफसेस मिले हैं वो सारे भाव चितरात्मक है वो सारे अपने जो भावनाय होते थे वो चितर बना बना के उन्होंने वो सारा व्यक्त किया हुआ है जो की पढ़ पाना अब तक तो संभव नहीं हुआ है आगे का पता नहीं चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नमबर त्री 1857 के संघर्थ में भाग लेने वाले सिपाहियों की सरवाधिक संख्या कौन सी प्रांत में थी ओके विच प्रोविन्स हैड था हाइस नमबर अफ सोल्जर्थ वू तुक पार्ट इन था 1857 कंफ्लिक्ट ठीक है हमारे ओप्संस हैं अवद बी गुजरात सी दिल्ली डी जहांसी और हमारे करेक्ट आंसर है अवद तो दोस्तों अवद में जो है जो भी संगर्स में सिपाईयों ने भाग लिया था वो अवद प्रांत के सिपाईयों का इसमें सरवाधिक संख्या था चलिए बर दें नेक्स कोस्चन की वर हमारा नेक्स कोस्चन है कोस्चन नमबर 4 बहुत ही अच्छा सा कोस्चन है 1935 या गरीब जनता के हक में है अप्सन नमबर बी या भारतिय समिधान का परमुक स्रोथ है अप्सन नमबर सी या सिख्छा समंदित है अप्सन नमबर दी तीनों आप्सन नहीं अप्सन सही है तो हमारा गरेक्ट आंसर क्या होगा इसमें गेस करें आप लोग और हमारा गरेक्ट आंसर है अप्सन नमबर बी या भारतिय समिधान का परमुक स्रोथ है तो इस अधिनियम को जो है दोस्तो ओगस्ट 1935 में पारित किया गया था और इस से उस समय के अधिनियम संसद का सबसे लंबा अधिनियम कहा गया था यह जो अधिनियम उस समय जो संसद में पेस हुआ था यह लॉंगस्ट अधिनियम था उस समय जो संसद में पेस किया गया था इसकी लंबाई के हुझा से प्रतिक्रिया स्वरू भारत सरकार दोरा अधिनियम 1935 को जो दो अलाग अधिनियम में विभाजित किया गया था यह इतना ज़्यादा लंबा था फ्रेंड्स कि इसको दो पार्ट में तभी डिवाइड किया गया था पहला था भारत सरकार दोरा दोरा नेक्स कोश्चन के और नेक्स कोश्चन है कोश्चन नमबर फाइव किसने रानी लक्ष्मी बाई रेजिमेंट के स्थापना की बहुत ही बहतरी इन सा कोश्चन है अप्सन से हैं जवारल नेहरू, गांधिजी, सुभास चंद्र बोस और रानी लक्ष्मी बाई और आमारा करेक्ट आंसर हैं आप्सन नमबर पाइव काकыл यानि स्थापना की थी और इस से रेटेट कुछ मैं है तो इस से रेटेट फैक्ट यह है कि 1943 में देश की विरांगना जहासी रानी बाई के नाम पर जहासी के रानी रेजिमेंट के स्थाफना की गई थी जिसमें करीब 170 महिलाएं सामिल हुई थी अब यह महिलाएं कहां से थी तो यह महिलाएं जो है ना वो मलेशिय के रवर्ड एस्टेट फैक्टरी में यह सारी काम करती थी और सारी की सारी भारती मूल की थी सारी की सारी इंडियन्स थी चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है servants of India society किस थापना किस ने की who founded the servants of India society विपिन चंद्र, जवाहरलाल नहरू, स्री गौतम रहुगन और option number D, गुपाल कृष्ण गोखले और हमारा correct answer है option number D, गुपाल कृष्ण गोखले तो दोस्तों गुपाल कृष्ण गोखले ने जो है पूने में कहां पे, पूने में 1905 में servants of Indian society कि इनोंने स्थापना कि थी इसका main जो aim था, उसका aim था नौजवानों को सारवजनिक जीवन के लिए परसिक्षित करना, ठीक है इस society के सदस्थ आजीवन देश की सेवा करने का वचन लेते थे यह आप जान ले, society उनके परिवार के भरन पोशन के लिए 100 रुपए पर मन्त दिया करती थी ठीक है, राजेंदर प्रसाद जब कॉलकता से जो है वकालत करके आए थे ठीक है, तो गोपाल कृष्ण गोखले आए और राजेंदर प्रसाद से इस society का सदस्थ बनने हो कहा राजेंदर प्रसाद ने जो है, 20 दिनों के विचार मन्तन के बाद इनका यह ओफर इन्होंने मान लिया था, किसने राजेंदर प्रसाद ने, चलिए नेक्स्ट कोश्चन के बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट कोश्चन है, क्वेश्चन नमबर सेवेन, बहुत अच्छा कोश्चन है, किस सासक ने, लौ एवम रख्त की निती का पालन किया, ठीक है, हमारे ऑप्शन से हैं, बल्बन, इल्दुत्मिश, अलाउदिन खिल जी, महम् किस डाइनेस्टी से था ये, ये था गुलाम डाइनेस्टी, यानि गुलाम वन्स से, ठीक है, इसका जो है, सासन पिरियड रहा है, बारा सो चालिस से लेके, बारा सो सतासी तक, मैं आपको बता दू, ये हिस्टरी में बहुत ही, क्रुएल रूलर के नाम से भी जाना जाता ह ये पहला ससासक है, जो बहुत ही जादा एजड़ ये ससासक है, जो सासन मैया, ये लगभग साट साल के उमड़ में राजगदी पे बैठा था, ठीक है, ये आप जान ले, बलबन एक तुर्क गुलाम था, जो गुलामों के रूप में ही भारत में आया था, ये किसका गुला लेता रहा, इल्दूतमिस के दर्वार में, ठीक है, इसके बारे में एक बात और भी कही जाती है, कि ये जो है अपने दर्वार में सिजदा और पवबोस प्रथा की इसी ने सुरुवात की थी, ठीक है, और ये तुर्क और गैर तुर्क लोगों में बहुत ज़्यादा वास रिस्पॉंसबल फॉर लैंड रिवेन्यू रिफॉर्म अंडर अगबर स् रूल, बिर्बल, बिहारी मल, टोडर मल, जैसिंग, और हमारा करेक्ट आंसर है, आप्सिन नमबर, टोडर मल, तोडर मल जो है, अगबर के सासनकाल में, अगबर के दर्वार में ये भूर आज जैस्व कर सुधारों के लिए ये वहाँ पे अधिकारी थें, ओके, और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बता दूं कि अगबर ने अपने सासनकाल में भूर आजसु को चार भागों में इसने बाटा था, चार भागों में इसने अपने भूर आजसु कर का वर्गी करन कि बढ़ते हैं नेक्स कोच्छन के और हमारा नेक्स कोच्छन है, बाहत अच्छा सा कोच्छन है ये, जी, अकबर के सासनकाल में महाभारत का फार्सी भासा मनवाद किया गया था, उस अनुदित महाभारत क्या नाम है, का नाम क्या है, whatever, महाभारता वाज ट्रंसलेटेट इन और हमारा correct answer है तो अकबर के सासनकान में जो महाभारत को फार्सी भासे में जो ट्रांसलेट किया गया था उस ट्रांसलेटेट वर्जेन क्या नाम है रज्म नामा और इसे लिखा किस ने था तो इसे लिखा था नकीब खान ने यह आप लोग जान ले नकीब खान ने इसको लिखा था ट्रांसलेट किया था बढ़ते हैं आगे हमारा आज का आकरी question है प्रारम में बाबर के सब को कहां दफनाया गया था वेर वाज बाबर्स बाबर्स बाडी इनीशली बियूरेट हमारे options है ए आगरा के राम बाग में यहां राम बाग स्पेलिंग मिस्टेक है नई दिल्ली में कॉलकता में जामा मस्जिद में और हमारा correct answer है आगरा में ओके और फिर इसके बाड़ी को वहां से बाद में फिर से ले जाके अफगानिस्तान के काबूल में बाबरे बाग में उसके बाद लास्ट ली उसे फाइनली दफनाया गया ओके तो यह था आज का हमारा डेली डोज का वीडियो जो की हिस्टरी के उपर था आप लोग अपना ख्याल रखें और अपने फैमिलिये ख्याल रखें टेक केर बाबाई और गोडब्लिस यूँ